नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बैक टू स्कूल पर। दोस्तों ईवीएस का कोर्स चल रहा है, आपको पता है, और सेवेंथ चैप्टर पर हम पहुँच चुके हैं। आज की वीडियो में हम पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, इकोलॉजी एंड इकोसिस्टम, है ना। और एक चीज और आपको बता देता हूं कि ये जो कोर्स है, ईवीएस का कोर्स चल रहा है, ये पूरा कोर्स हम टू द पॉइंट करेंगे, यानी कि कोशिश करेंगे कि 10 से 12 मिनट में आपका जो मैं टॉपिक समझाना चाह रहा हूं वो टॉपिक आपको पूरा समझा दूं, है ना। अब ये जो मैं टॉपिक आपको समझा समझा रहा हूं, ये आधे घंटे का भी टॉपिक है, ये 20 मिनट का भी टॉपिक है, लेकिन हम इस कोर्स को टू द पॉइंट कर रहे हैं कम समय में, यानी कि जो इंपॉर्टेंट है आपके दिमाग में केवल वही जाए, क्योंकि एक तरह से रिवीजन की तरह भी हो जाएगा कि आपका 10 मिनट में पूरा एक टॉपिक कवर हो जाएगा, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं। और ये हमारा दूसरा चैनल है दोस्तों, सरकारी अध्यापक। आप लोग सरकारी अध्यापक सर्च करो यूट्यूब पर, आपको सरकारी अध्यापक मिल जाएगा। मैथ्स Pedagogy का इसमें सेवन वीडियो हो चुकी हैं, कोर्स कवर कवर होने वाला है। बाल विकास का कोर्स मैंने वहां पर पूरा करा दिया है, तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें आप, है ना। इसके अलावा बाल विकास के कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स भी मैंने बनाए हैं, आप देख सकते हैं। ये बाल विकास के नोट्स हैं, आपके सीडीपी के नोट्स हैं। इन नोट्स की खास बात क्या है मैं आपको बता देता हूं कि जब आप संज्ञान चैप्टर पढ़ रहे हैं और मान लीजिए संज्ञान चैप्टर में कुछ भी आपको समझ में नहीं आया है, मान लीजिए कोई भी संज्ञान के तत्व आपको समझ में नहीं आए हैं, तो संज्ञान के यहीं पर शुरुआत में एक वीडियो का लिंक दिया है, उस वीडियो के लिंक पर आप क्लिक करोगे तो संज्ञान नामक चैप्टर की वीडियो चल जाएगी, है ना। तो वीडियो के माध्यम से भी आप उसको देख देख सकते हैं चैप्टर को, है ना। तो बड़ी ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। इसके अलावा ईवीएस के नोट्स भी रेडी हैं, आप ईवीएस के नोट्स भी ले सकते हैं। चित्रों के माध्यम से, डायग्राम्स के माध्यम से मैंने ईवीएस को वहां पर रखा है। छोटा सा मिनिमल मिनिमल सा अमाउंट छोटा सा एक सब्जेक्ट के लिए आपके लिए रखा गया है, जिससे थोड़ी सी नोट्स की वैल्यू बनी रहे। आप भी सीरियस होके पढ़े, है ना। फ्री के तो बहुत सारे नोट्स होते हैं, आप लोग फेंक देते हो इधर उधर, है ना। छोटा सा अमाउंट से आप लोगे तो आराम से आप भी पढ़ोगे और मजा भी आएगा पढ़ने का, है ना। तो आपको व्हाट्सएप करना है, यही पेटीएम है, इसी पर पेटीएम करके व्हाट्सएप पर इसका इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट भेज देना है। चलिए शुरुआत करते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र और पारिस्थितिकी दो शब्द हैं। पारिस्थितिकी तंत्र को कहते हैं इकोसिस्टम। तो एक तरह का सिस्टम है, सिस्टम है, है ना। तो इसमें कौन रहते हैं? जीवधारी। एक तरह का ये तंत्र है, क्या है? एक तरह का तंत्र है जिसमें कौन है? जीवधारी रहते हैं, जिनमें जीव है, और वो आपस में एक दूसरे के साथ पर्यावरण के भौतिक और रासायनिक कारकों के साथ क्रिया करते हैं। यानी कि बात यहां पर बोलने की कोशिश की गई है कि एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया कर रहे हैं, एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं। सभी जीवधारी जहां पर मिलकर रहते हैं उसी को हम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं।
अब आप ये समझिए कि जो पृथ्वी है उसमें भी जीवधारी रहते हैं, एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं, अंत्यक्रिया कर रहे हैं, तो पूरी पृथ्वी एक पारिस्थितिकी तंत्र है। पूरी पृथ्वी क्या है? एक पारिस्थितिकी तंत्र है। एक छोटी सी नदी पारिस्थितिकी तंत्र है, क्योंकि वहां पर भी तो जीव रह रहे हैं, एक दूसरे अंतःक्रिया रहे हैं। एक छोटा सा तालाब वो भी पारिस्थितिकी तंत्र है। अपने आप में एक छोटा सा तालाब से लेकर पूरी पृथ्वी तक सभी क्या है? पारिस्थितिकी तंत्र है, है ना, क्योंकि सभी जगहों पर क्या है? जीवधारी रहते हैं और एक दूसरे के साथ भौतिक और रासायनिक क्रियाएं करते हैं। चलिए, यहां से आपको पारिस्थितिकी तंत्र की अवधारणा समझ में आ गई कि पारिस्थितिकी तंत्र है क्या, है ना। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में कुछ फैक्ट हैं कि जैसे 1935, 1935 में ये हैं एजी टोन्सले, एजी टेंसले हैं, इन्होंने पारिस्थितिकी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था, पारिस्थितिकी तंत्र की जो विचारधारा है उसका प्रतिपादन किया था, है ना। जो भी सिद्धांत वगैरह होते हैं, जो भी अवधारणाएं होती हैं, विचारधाराएं होती हैं, उनका प्रतिपादन किया जाता है, है ना, और इनका प्रतिपादन करने वाले को प्रतिपादक कहते हैं। तो पारिस्थितिकी तंत्र के प्रतिपादक कौन हुए? एजी टेंसले, है ना। तो ये भी चीज आप याद रखेंगे। पारिस्थितिकी तंत्र प्रकृति की क्रियात्मक इकाई है। क्रियात्मक इकाई कैसे है? क्योंकि एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं, सारे लोग क्रियाएं कर रहे हैं, इसलिए पृथ्वी की पारिस्थितिकी तंत्र है वो प्रकृति की क्रियात्मक इकाई है, है ना। अब एजी टोन्सले ने एक परिभाषा दी है पारिस्थितिकी तंत्र पर अपनी, तो इनकी परिभाषा भी पढ़ लेते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र वातावरण के सभी जैविक अजैविक कारकों के संपूर्ण संतुलन के फलस्वरूप बनी हुई पद्धति है। एक तरह की पद्धति है जो किसके फलस्वरूप बनी है? जैविक और अजैविक कारकों के फलस्वरूप, है ना। अजैविक कारक मतलब हवा पानी, है ना, ये सारी चीज होगी, और जैविक जिनमें जान है, ऐसी सारी चीजें हो गई, है ना। तो पारिस्थितिकी तंत्र की आपको अवधारणा समझ में आ गई कि सभी जीवधारी मिलकर रहते हैं, भौतिक रासायनिक क्रियाओं कारकों के साथ क्रिया करते हैं। इसकी अवधारणा जो दी है वो एजी टेंसले ने 1935 में दी है। इनकी एक परिभाषा है जो आपको याद करनी है। अब देखिए, इसकी परिभाषा आपको याद करनी है, और जो पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र का अध्ययन, स्टडी ऑफ इकोसिस्टम क्या कहलाता है? इकोलॉजी, यानी कि पारिस्थितिकी कहलाता है, है ना। पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में जब हम अध्ययन करते हैं उसी को पारिस्थितिकी कहते हैं। इसकी परिभाषा देख लीजिए। जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसमें जीव समुदायों का उसके वातावरण के साथ पारस्परिक संबंधों का अध्ययन होता है। यानी कि जो जीवधारी हैं, हम जो जीवधारी हैं, हमारा वातावरण में कैसे पारस्परिक संबंध है सबका, उसका अध्ययन पारिस्थितिकी है। जैसा मैंने आपको बताया, पारिस्थितिकी तंत्र का अध्ययन पारिस्थितिकी है।
अब जो पारिस्थितिकी शब्द है, इसका प्रयोग किसने किया था? तो ये है जर्मन के जीव वैज्ञानिक अर्नेस्ट हेकल। कौन है? अर्नेस्ट हेकल, इन्होंने किया था। जैसे पारिस्थितिकी तंत्र का सबसे पहले शब्द का प्रयोग किसने किया था? एजी टॉन्सले ने। पारिस्थितिकी शब्द का प्रथम सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? अर्नेस्ट हेकल ने। जर्मन के जीव वैज्ञानिक हैं, कब किया था? अठारह 1866 में, है ना? तो आपको यहाँ से पारिस्थितिकी तंत्र और पारिस्थितिकी अवधारणा समझ में आ गई होगी। अब एक छोटी सी चीज़ और है, पारिस्थितिकी तंत्र के घटक, यानी कि कौन कौन सी चीज़ें इसमें आती हैं। तो मैंने आपको अभी बताया, जैविक चीज़ें आती हैं और अजैविक चीज़ें आती हैं। तो देख लेते हैं कौन कौन सी जैविक चीज़ें हैं कौन कौन सी अजैविक चीज़ें हैं। जैविक घटक, जिनको जीवीय घटक भी कहते हैं, इसको इंग्लिश में बायोटिक कंपोनेंट्स बोलते हैं। जिनमें जान होती है उनको बायोटिक बोलते हैं, जिनमें जान नहीं होती है उनको अबायोटिक बोलते हैं। जीवीय घटक में कौन कौन से आते हैं? उत्पादक। उत्पादक को इंग्लिश में कहते हैं प्रोड्यूसर। क्या कहते हैं? प्रोड्यूसर। तो उत्पादक इसमें आते हैं, है ना? उत्पादक होते कौन है? तो घास वगैरह, पेड़ पौधे वगैरह इसमें आते हैं। आप याद रखिएगा, इसको आप भी लिख लीजिए। घास, पेड़ पौधे उत्पादक में आते हैं। उपभोक्ता कौन होते हैं? जो इनका उपभोग करते हैं उत्पादक का। कौन कौन? अब यहाँ पर उपभोक्ता को भी तीन श्रेणी में हमने बांट लिया है। प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता, द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता, तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता, है ना? इसके बाद आते हैं अपघटन। अपघटनकर्ता भी इनको बोलते हैं, डिकम्पोजर्स इनको बोलते हैं, है ना? क्या बोलते हैं? डिकम्पोजर्स। तो कंपोज, डिकम्पोज कर देते हैं किसी भी चीज को ये पृथ्वी में, है ना? बिल्कुल मिट्टी में ही मिला देते हैं, खत्म कर देते हैं, इसलिए इनको अपघटनकर्ता या अपघटक कहते हैं। अब आपको देखिए कि जीवीय घटक में तीन चीजें हैं, उत्पादक, उपभोक्ता जिनको कंज्यूमर कहते हैं, अपघटक, तीन चीजें हैं। अब उपभोक्ता तीन तरह के हैं। प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता कौन होते हैं? गाय हो गई, हिरन हो गया, जो उत्पादक पर डिपेंड है। उत्पादक में मैंने आपको बताया था पेड़ पौधे घास वगैरह, तो गाय हिरन किसको खाते हैं? पेड़ पौधे घास वगैरह को। द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं बिल्ली भेड़िया वगैरह, कुत्ते वगैरह, वो किसको खाते हैं? प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता पर। वो किस पर डिपेंड होते हैं? प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता पर। फिर आते हैं तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता, इसमें शेर वगैरह आते हैं जो इन जानवरों का शिकार करते हैं, वो इन पर डिपेंड हैं द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता पर। और जो तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता हैं, इनको खत्म करने का काम कौन करते हैं? अपघटक। अपघटक जैसे कीट, कीड़े मकोड़े जो होते हैं, जो बॉडी को डिकम्पोज कर देते हैं, बिल्कुल खत्म कर देते हैं, है ना, तो उस उनको अपघटक कहते हैं। तो कीड़े मकोड़े वगैरह इसमें आते हैं। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए, जीवी घटक हैं, उत्पादक कौन होते हैं, उपभोक्ता कौन होते हैं, अपघटक या अपघटनकर्ता कौन होते हैं, है ना। तो ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए और, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अजीवीय घटक, अबायोटिक कंपोनेंट्स, अब इसको भी तीन भागों में बांट दिया है, कार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक पदार्थ, भौतिक पदार्थ, है ना। कार्बनिक पदार्थ में वो सारी चीजें आती हैं जैसे जल है, गैस वगैरह है, मिट्टी वगैरह है, है ना। अकार्बनिक पदार्थ में प्रोटीन, वसा वगैरह आते हैं, ये जो खनिज है ना, प्रोटीन वसा, ये सारी चीजें अकार्बनिक पदार्थ में आती हैं। भौतिक पदार्थ जो हमारे भौतिक वातावरण में मौजूद है, जैसे प्रकाश हो गया, हवा हो गई, और ये जो प्रकाश है ना, सूर्य का प्रकाश, इसको बोलते हैं कि पूरे पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है। पूरा जो पारिस्थितिकी तंत्र है, जैसे पृथ्वी, जैसे कोई तालाब, कोई भी नहर वगैरह हो सकती है, तो पूरे पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत सूर्य का प्रकाश होता है, है ना। तो वो भी आप याद रखिएगा, वो भी एक पॉइंट है, है ना। और यहां पर आपको पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी तंत्र समझ में आ गया, पारिस्थितिकी तंत्र के घटक आपको समझ में आ गए। और कोशिश करेंगे दोस्तों कि आपके एग्जाम से पहले पहले ये कोर्स कंप्लीट हो जाए, इसके बाद हम प्रैक्टिस किया करेंगे, उसके बाद, है ना, उसके बाद हम प्रैक्टिस किया करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए जो वीडियो है वो इतना ही थी। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे कल शाम को नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।